अपनी जी ट्वेंटी एक्षिक्स्ता में भारत ने सस्टेनेबल डेवलोपमेंट और क्लाइमेट चेंज इन दोनों विश्यों को बहुती प्रात्विक्ता दी है हमने वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर को अपनी अध्यक्स्ता का आधार बनाया और साजा प्रयासों से कई विशों पर सहमती बनाने में भी सफलता पाई प्रेंट्स हम अब सभी जानते हैं कि भारत सहीत ग्लोबल साउट के तमाम देशों की क्लाइमेट चेंज में भूमी का बहुत कम रही है पर क्लाइमेट चेंज के दुस्प्रभाव उन पर कहीं अधीक है समसाधनों की कमी के बावजूद ये देश क्लाइमेट एक्षन के लिए प्रतिवद्ध है ग्लोबल साउट के आकांग्षाओं को पूरा करने के लिए क्लाइमेट फाइनांस और टेक्नोलोजी बहुत ही जरूरी है ग्लोबल साउट के देशों की अपेक्षा है कि क्लाइमेट चेंज का मुकामला करने के लिए विक्सित देश उनकी अधिक से अधिक मदद करें यह स्वाभाविक भी है और न्यायोचित भी है फ्रेंड्स जी ट्वेंटी में इसे लेकर सहमती बनी है कि क्लाइमेट एक्षन के लिए 2030 तक कई ट्रिलियन डॉलर क्लाइमेट फाइनांस की आवश्चकता है ऐसा क्लाइमेट फाइनांस जो अवेलिबल हो एक्सेसेबल हो और एफ़रडेबल हो मुझे आशा है कि युए एक के क्लाइमेट फाइनांस फ्रेमवर्क इनिशेटिव से इस दिशा में बल मिलेगा कल हुई लॉस एंड डेमेज फंड को ओप्रेशनलाइज करने के इतिहासे इंदिनेरे का भारत स्वागत करता है इससे कोप ट्वेंटी एट समिट में नई आशार का संचार हुआ है हम उमीद करते हैं कोप समिट से क्लाइमेट फाइनांस से जुड़े अन्य विश्व पर भी ठोज परणाम निकलेंगे पहला कोप ट्वेंटी एट में न्यू कलेक्टिव क्वेंटिफाइड गोल अन क्लाइमेट फाइनांस पर वास्त्विक प्रगति होगी दूसरा ग्रीन क्लाइमेट फंड और एडप्शन फंड में कमी नहीं होने दी जाएगे इस फंड की त्वरीद भरपाई की जाएगी तीसरा मल्टि लेटरल डेवलोप्मेंट बैंक्स विकास के साथ साथ क्लाइमेट एक्षन के लिए भी एफ़र्डिबल फाइनांस उपलब्द कराएंगे और चौथा विक्षित देश 2050 से पहले अपना कार्बन फुट्प्रिंट जुरूर खत्म करेंगे मैं यही द्वारा क्लाइमेट इन्वेस्टमेंट सब फंड सापित करने की गोष्णा का रदेश से स्वागत करता हूं उनका अभिननन करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू